उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं हूँ डॉक्टर Pooja Bhatt, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग से। आज का हमारा विषय है आंतरिक साज सज्जा का परिचय। आइए सबसे पहले जानते हैं इसके उद्देश्यों पर। आंतरिक साज सज्जा का अर्थ एवं आवश्यकताओं को समझना, डिज़ाइन के विभिन्न तत्वों को समझना, डिज़ाइन के विभिन्न सिद्धांतों को समझना। आंतरिक सज्जा, अर्थ एवं परिभाषा। आंतरिक सज्जा का अर्थ क्या है? जैसा कि इसके नाम से ही हमें पता चलता है, आंतरिक सज्जा अर्थात घर के भीतर की सज्जा। गृह सज्जा का सामान्य रूप से अर्थ यह है, घर को सुंदर एवं आकर्षक बनाना। इसके लिए किसी भी व्यक्ति को कला के विभिन्न सिद्धांतों एवं तत्वों का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। इसके अलावा आंतरिक सज्जा के द्वारा गृह निर्माण संबंधी किसी भी समस्या का समाधान किया जा सकता है तथा हम अपने घर को आकर्षक एवं उपयोगी बना सकते हैं। आंतरिक साज सज्जा की आवश्यकता। आंतरिक सज्जा की आवश्यकता तीन मूल कारणों से है। पहला है सुंदरता, दूसरा है अभिव्यक्ति, तीसरा है कार्यकारिता। सुंदरता अर्थात ब्यूटी, यह आंतरिक साज सज्जा का सर्वप्रथम उद्देश्य है, घर को सुंदर बनाना। इसके लिए कला के विभिन्न तत्वों एवं सिद्धांतों का उपयोग किया जाता है। दूसरा है अभिव्यक्ति। अभिव्यक्ति मतलब एक्सप्रेशन। अभिव्यक्ति या विचार से अर्थ है कि कोई घर किस प्रकार के भाव को प्रकट करता है। जैसा कि आप लोगों ने भी कभी महसूस किया होगा कि घर का कोई कोना आपको पॉजिटिव एनर्जी देता है और कोई कोना घर का आपको नेगेटिव एनर्जी देता है। अर्थात आंतरिक साज सज्जा के द्वारा हम किसी गृह की अभिव्यक्ति को भी बदल सकते हैं। यह केवल गृह की सज्जा द्वारा ही संभव है। तीसरा है फंक्शनैलिटी। इसका अर्थ है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, आजकल सुंदरता इम्पोर्टेंट है, एक्सप्रेशन इम्पोर्टेंट है, लेकिन किसी भी आंतरिक साज सज्जा की फंक्शनैलिटी भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आजकल घर में हम उसी प्रकार से काम चाहते हैं जैसे कि कोई मशीन काम करती हो। इसका मतलब यह है कि कम से कम समय में अधिकतम सेवा, अधिक आराम एवं अधिक आनंद प्राप्त करना। अतः आधुनिक समय में सभी घरों में यह गुण भरपूर देखने को मिलता है। इसे भी केवल गृह सज्जा द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है।
कला या डिज़ाइन के प्रकार। मुख्य रूप से डिज़ाइन दो प्रकार के होते हैं, संरचनात्मक एवं सजावटी। संरचनात्मक का अर्थ है कंस्ट्रक्टिव डिज़ाइन। इसका अर्थ यह है किसी भी वस्तु के मूलभूत आकार, माप में चेंज करना। और सजावटी का अर्थ है मूलभूत आकार में चेंज करने के बाद हम उसमें ऊपरी रूप से किस सजावट को दे सकते हैं। आइए जानते हैं संरचनात्मक डिज़ाइन के बारे में। इस प्रकार का जो डिज़ाइन है, इसमें स्वामित्व एवं दृढ़ता से संबंधित होता है। इसके जो मुख्य गुण हैं, वह है पदार्थ के अनुकूल, सादगीपूर्ण, उद्देश्यपूर्ण, सुंदर एवं सही अनुपात। आइए अब इसे एक उदाहरण के रूप में समझते हैं। जैसे कि यदि अब आप, आप अपने घर में किसी सोफ़े का निर्माण करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यह ध्यान में देना आवश्यक है कि जो आपका जो सोफ़े का जो मटेरियल हो, एक मटेरियल दूसरे मटेरियल के अनुकूल हो। जैसे जिस प्रकार की लकड़ी आप इस्तेमाल करना चाहते हो, उसी के अनुसार उस पर लगने वाली अपहोल्स्ट्री भी होनी चाहिए। दूसरा है सादगीपूर्ण। जब आप अपने घर के लिए सोफ़े का चयन कर रहे हैं तो उसमें सादगी का भी ध्यान रखना चाहिए। तीसरा है उद्देश्यपूर्ण। इसका अर्थ यह है कि जो भी आप चीज़ बना रहे हैं, वो आपके उद्देश्य की प्राप्ति उससे हो। जैसे कि यदि आप एक सोफ़ा बना रहे हैं तो इसका उद्देश्य क्या होना चाहिए कि यह आपको आराम प्रदान करे। ऐसा नहीं है कि वो आराम सिर्फ सुंदर लगे, परंतु इम्पोर्टेंट ये है कि वो अपने उद्देश्य की पूर्ति करे, अर्थात आपको आराम दे। फिर है सुंदरता एवं चौथ लास्ट है सही अनुपात। पूरा का पूरा जो हमारा सेट है उसका अनुपात सही होना चाहिए। यदि अनुपात सही होगा तो वो अपने आप ही सुंदर एवं आकर्षक लगेगा। दूसरा है सजावटी डिज़ाइन। सजावटी डिज़ाइन का वास्तविक कार्य संरचनात्मक डिज़ाइन की सजावट करना होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया। जैसे कि आपने अगर हम इसे पूरे पिछले वाले उदाहरण से समझें तो यह है कि आपने जैसे एक सोफ़ा बन गया है आपका, तो आप उसके ऊपर आप किस प्रकार की सजावट कर सकते हैं, आप किस प्रकार के कुशन उस पर लगाना चाह रहे हैं, किस प्रकार के कवर उस पर लगाना चाह रहे हैं, ये उसकी सजावटी डिज़ाइन के अंदर आएगा। इसमें भी अनुकूलता, अनुरूपता बहुत इम्पोर्टेंट है और सबसे लास्ट है लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है सीमित उपयोग, क्योंकि यदि आप सजावटी डिज़ाइन का अत्यधिक उपयोग कर देंगे तो ये डिज़ाइन की जो संरचनात्मक डिज़ाइन है उसकी वैल्यू को कम कर देगा। इसलिए आपको चाहिए कि सजावटी डिज़ाइन का उपयोग सीमित रूप से करें।
कला के तत्व। अब जानते हैं कला के तत्वों के विषय में, क्योंकि कला के तत्वों के विषय में जानना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आपने इन्हीं तत्वों का इस्तेमाल करके आंतरिक साज सज्जा करनी है। ये तत्व होते हैं रेखा, आकार, बनावट, रंग, खाली स्थान तथा आकार। रेखा, आइए जानते हैं रेखाओं के विषय में। रेखा क्या है? दो बिंदु हैं, दो बिंदुओं को जो जोड़ने वाली जो लाइन है वही रेखा है। बिंदुओं को यदि हम जोड़ दें तो वो रेखा बन जाती है। रे, हर रेखा का एक प्रतीकात्मक महत्व होता है तथा रेखाएँ हर रेखा में उसके अंदर ही एक अर्थ निहित होता है और रेखाओं के विभिन्न प्रकार होते हैं। आइए जानते हैं रेखाओं के विभिन्न प्रकार एवं प्रभावों के विषय में। पहली रेखा है स्ट्रेट वर्टिकल लाइन, मतलब सीधी लंबवत रेखा। यह रेखा सीधी एवं लंबवत होती है। इस रेखा का मुख्य प्रभाव आकांक्षा, गौरव, स्थायित्व तथा शाश्वतता आदि को दर्शाना है। दूसरा है क्षैतिज रेखा, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन। इस रेखा का मुख्य गुण लंबवत रेखा को आधार प्रदान करना होता है। इसका मुख्य प्रभाव विश्राम, स्थिरता, शांति एवं मौन है। फिर है कोणीय रेखाएँ। यह रेखा एक कोण से निकली हुई होती है। इसका प्रभाव हमेशा एक व्याकुलता, संघर्ष, बेचैनी, आघात, असुरक्षा तथा अस्पष्टता को दर्शाता है। फिर है कर्णवत रेखाएँ। यह किसी भी प्रकार की आड़ी या तिरछी रेखाएँ होती हैं। इनका मुख्य प्रभाव नाटकीय होता है या प्रबल स्पंदन, उत्तेजना तथा व्याकुलता होता है। फिर है पुंजीय रेखाएँ। इसका अर्थ यह है कि एक पुंज से निकलने वाली रेखाएँ हैं। इनका प्रभाव एकता, शक्ति, अभिलाषा, शोभा तथा देश प्रेम एवं प्रसार है। वर्तुल या चक्राकार रेखाएँ, इन्हें सर्कुलर लाइंस भी कहा जाता है। इस प्रकार की रेखाएँ सामान्य रूप से भ्रम की स्थिति पैदा करती हैं। इनका मुख्य प्रभाव संघर्ष, उत्तेजना, विस्मय एवं शक्ति है। प्रवाही रेखाएँ, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इस प्रकार की रेखाएँ धारा प्रवाह को इंगित करती हैं। इसका मुख्य प्रभाव गति, लावण्य तथा माधुर्य है। नेक्स्ट हमारा तत्व है आकृति अथवा रूप। रूप वह क्षेत्र है जिसका अपना निश्चित आकार तथा वर्ण होता है। यह दो प्रकार के होते हैं, सममात्रिक एवं असमात्रिक, मतलब सिमेट्रिकल तथा एसिमेट्रिकल। सिमेट्रिक का मतलब यह है कि जो दोनों ओर से बराबर हो, जैसे वृत्त, घन, आयत आदि। एसिमेट्रिकल का अर्थ है जो दोनों ओर से बराबर ना हो, जैसे चतुर्भुज, त्रिभुज और इसके अगर हम वास्तविक जीवन में इसके उदाहरण देखना चाहें तो केतली एवं सुराही। रूपों के मुख्य प्रभाव इस प्रकार हैं, जैसा कि रूप आयताकार, त्रिभुजाकार, वृत्ताकार, अंडाकार विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं, विभिन्न प्रकार के हैं तथा इनके प्रभाव भी उसी प्रकार के भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे आयताकार जो आकृति है वो स्थायित्व तथा शक्ति को दर्शाती है। त्रिभुजाकार विकास एवं सुरक्षा बताता है, वृत्ताकार गति तथा आकर्षण को बताता है एवं अंडाकार लावण्य तथा सौंदर्य आदि को दर्शाता है। जैसा कि आप चित्र में विभिन्न प्रकार की आकृतियाँ देख रहे हैं, सर्कल, ओवल, ट्रायंगल, तो इनसे आप इसको अधिक अच्छे से समझ सकते हैं। फिर अगला तत्व है हमारा बनावट। बनावट को पोत कहते हैं तथा इंग्लिश में इसे टेक्सचर कहते हैं। बनावट वह तरीका है जिस तरह से कोई सतह को हम महसूस करते हैं। बनावट दो प्रकार की होती है, स्पर्शनीय तथा दृश्य। स्पर्शनीय का अर्थ यह है कि आप उस बनावट को छूकर महसूस कर सकते हैं तथा दृश्य का है कि आप उसे देखकर ही महसूस कर सकते हैं। इसका उदाहरण हम इस प्रकार समझें कि एक पेड़ है, पेड़ की यदि हम छाल को छुएंगे तो हमें वो खुरदुरी प्रतीत होगी, अर्थात जो उसका टेक्सचर है हमें खुरदुरा प्रतीत होगा। और इसी को अगर हम दृश्य में समझें तो उसी पेड़ का फ़ोटो जो है हमें वो हमें दृश्य बनावट की ओर ले चलेगी। नेक्स्ट है खाली स्थान या स्थान। खाली स्थान किसी वस्तु के ऊपर, नीचे, आसपास या पीछे के क्षेत्र को संदर्भित करता है। यह सकारात्मक या नकारात्मक दोनों हो सकता है। जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, नीचे आपको फ्रंट में आपको मछलियाँ दिख रही हैं, जबकि ऊपर वाली साइड में आपको पक्षी दिख रहे हैं। तो यह है क्योंकि इसी डिज़ाइन में जो ऊपर वाला जो दृश्य है वो पीछे का स्थान खाली है वहाँ पे, ठीक है, तो हमें वहाँ पे आगे की ओर पक्षी दिख रहे हैं, जबकि नीचे हमने पीछे वाली स्थान को काले रंग से भर दिया है तो हमें सफ़ेद जगह पे मछलियाँ दिख रही हैं। तो इस प्रकार से हम स्पेस का यूज़ करके अपने घर में विभिन्न तरह की सज्जा का आ, ला सकते हैं। आइए चलते हैं खाली स्थान के द्वारा हम क्या-क्या प्राप्त कर सकते हैं। इसके यूज़ से पाठनीयता में वृद्धि होती है। यह डिज़ाइन को सरल बनाता है। किसी भी अधूरी छवि को पूरा करने में यह महत्वपूर्ण भाग निभाता है तथा यह डिज़ाइन को विलासिता की भावना से जोड़ता है।
अगला है हमारा तत्व आकार मतलब फॉर्म। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी चीज़ का कोई ना कोई आकार या फॉर्म अवश्य होता है, जो कि त्रिआयामी होता है, थ्री डायमेंशनल आकार होता है। इसके दो प्रकार हो सकते हैं, ज्यामितीय तथा प्राकृतिक। ज्यामितीय मुख्यतः मानव निर्मित होते हैं, जबकि जो प्राकृतिक होते हैं वो जैविक होते हैं। आइए अब बात करते हैं कला के अगले तत्व के विषय में, जो है रंग। वास्तव में रंग प्रकाश का गुण है। प्रकाश की किरणों द्वारा ही हम किसी भी वस्तु के रंग को देख सकते हैं। जब वस्तु से टकराकर प्रकाश आंख में रेटिना पर पड़ता है तो रेटिना के पार्श्व में रोड्स तथा कॉन्स ग्रंथियां चेतन हो जाती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप हम वस्तु के वर्ण को देख पाते हैं। लाल, पीला एवं नीला मुख्य रंग माने जाते हैं, जो स्वाभाविक रूप से प्राप्त किए जाते हैं तथा अन्य रंग के मिश्रण से प्राप्त नहीं होते हैं। रंग डिज़ाइन का एक शक्तिशाली तत्व है। इसका उपयोग ध्यान आकर्षित करने के लिए किया जाता है। यह डिज़ाइन के संगठन में मदद करता है, परंतु रंग का उपयोग हमेशा नहीं किया जाता है। रंग के गुण। रंग के तीन गुण होते हैं, रंगत यानी कि ह्यू, मान यानी वैल्यू तथा सघनता यानी इंटेंसिटी। आज के व्याख्यान में हम रंग के विषय में सिर्फ इतना ही जानेंगे। अगले भाग में हम रंगों के विषय में पूरा डिटेल में जानेंगे और समझ पाएंगे। धन्यवाद।